हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। पर्सनली मैं पॉलिटिकल मुद्दों और रिलीजियस मुद्दों के ऊपर बात नहीं करता हूं। ऐसा मेरा व्यक्तिगत मानना है कि आप जिस भी रिलीजन के हों वो रिलीजन काफ़ी अच्छा है, अगर आप उस रिलीजन को उसके हिसाब से फॉलो कर रहे हैं तो। और दूसरा, आप जिस भी पॉलिटिकल पार्टी को जिस भी हिसाब से वोट करते हैं, जिस भी हिसाब से आप सपोर्ट करते हैं, ऐसा मैं मानता हूं कि आप एक सक्षम आदमी हैं, आपके पास एक वेल डेवलप्ड थॉट है, उसको देखते हुए आप अपने पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल लीडर को आप सपोर्ट या वोट करते हैं। एज ए स्टूडेंट मुझे लगता है कि जो आपसे सहमत हो आपको उससे भी सहमत होना चाहिए और जो आपसे सहमत ना हो आपको उससे भी सहमत होना चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे पॉलिटिकल मुद्दे होते हैं जिसके बारे में अगर हम बात नहीं करते हैं सोसाइटी में तो शायद हम गलत करते हैं। इनका नाम है Praful Patel और ये महाराष्ट्र के NCP पार्टी से बिलोंग करते हैं। NCP पार्टी का फुल फॉर्म है नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी। 2004 से लेकर 2011 तक ये भारत में civil aviation minister रहते हैं और जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है यानी कि जो बीजेपी गवर्नमेंट है, किसी टाइम पे इनके ऊपर भर भर के ये एलिगेशन लगाया था कि जब ये civil aviation minister थे तो इन्होंने अपने कैपेसिटी का मिसयूज किया था और काफी करप्शन किए थे। लेकिन आज ये बीजेपी का हिस्सा है या यूं कह ले कि NDA कोalition का हिस्सा है, यानी कि रफली बीजेपी जिस कोalition का हिस्सा है उसी कोalition का ये हिस्सा है। उसके बाद से ये रिपोर्ट आता है कि CBI ने इनके ऊपर जो भी चार्जेस या इन्वेस्टिगेशन चल रहे थे उसको Court में फाइल किया है बंद करने के लिए। अब हमें ये भड़काया जाता है, ये लड़ाया जाता है कि 500 साल पहले, 400 साल पहले कोई आया था, वो आपके कल्चर को डिस्ट्रॉय कर दिया था और सोसाइटी के अलग-अलग सेगमेंट के जो लोग होते हैं वो भड़क भी जाते हैं, उनके खून गर्म हो जाते हैं और हम आपस में अपने रिश्ते को खराब कर देते हैं। 500 साल पहले, 400 साल पहले क्या हुआ था वो तो ठीक है, वो एक अलग मैटर है, लेकिन आज क्या हो रहा, प्रेजेंट सिचुएशन में क्या हो रहा। जब प्रेजेंट में भी वही हुआ जो पास्ट में हुआ तो हम पास्ट के बारे में इतना क्यों रोएं। और जो आक्रमणकारी था उससे हमें यही उम्मीद था कि वो भारत आएगा लूटने और मारने के लिए, लेकिन जो आज का सिचुएशन है, आज का जो कंसर्न है, वो कहीं ज्यादा गंभीर है आज के 500 साल, 400 साल पहले का। इस वीडियो में मैं कोट करने वाला हूं द इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल, और अगर आपके पास वक्त है तो आप खुद से भी द इंडियन एक्सप्रेस का इस आर्टिकल को पढ़िएगा, और अगर वक्त नहीं है तो कोशिश कीजिएगा इस वीडियो को सुनने का और अपने आप फीडबैक भी शेयर कर सकते हैं। और अगर आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। ये द इंडियन एक्सप्रेस का 29 मार्च का आर्टिकल है जहां पे ये बताया जा रहा है कि Praful Patel NDA ज्वाइन करते हैं और उसके लमसम 8 महीना के बाद CBI इनके खिलाफ जो चार्जेस थे उसको Court में पेश करते हैं क्लोज करने के लिए। कहने का मतलब है कि जो भी इनके ऊपर चार्जेस लगाए गए थे या जो भी इन्वेस्टिगेशन सेटअप हुआ था CBI के हिसाब से या ED के हिसाब से वो गलत था। तो फिर सवाल हो सकता है कि फिर इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन ही क्यों हुआ था, और अगर इन्वेस्टिगेशन हुआ था तो वो फिर एंड क्यों नहीं हुआ, और क्या CBI या ED बस ऐसे ही किसी के ऊपर वो केस दर्ज कर लेते हैं, या कोई एक नया ये स्कीम है जहां पे आप किसी एक पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन करें तो आप बेदाग हो जाते हैं। आज हम बात करेंगे इसी केस के बारे में और इस आर्टिकल को आप खुद भी पढ़ सकते हैं ताकि जानकारी ज्यादा अच्छे तरीके से समझ में आए। दोबारा याद दिला दूं कि Praful Patel से लेकर 2011 तक ये भारत के civil aviation minister रहते हैं और उसी बीच 2007 में दो एयरलाइंस का merger होता है, Air India और Indian Airlines. और इसी के रिगार्डिंग CBI और ED इनके ऊपर केस दर्ज किए थे और कुछ सवाल जवाब हुआ था। और अगर आप इस पूरे आर्टिकल को पढ़ेंगे तो एक चीज समझ में आएगा कि इनको प्राइम अक्यूज्ड माना गया था, बनाया गया था। मई 2019 को ED Court में ये कहते हैं कि Mr Praful Patel ने अपने एक दोस्त या कह ले middleman Deepak Talwar के कहने पे या उनके इन्फ्लुएंस में आके कुछ वैसे रूट्स को प्राइवेट एयरलाइंस को दे दिए थे जिस रूट में पहले से Air India ऑपरेट कर रहा था। और ये सब सारे घटना होते हैं 2008 से लेकर 2009 के बीच में। अब कुछ रूट्स या कुछ ऐसे एरियाज होते हैं, सपोज that आप जिस भी लोकेलिटी में रहते हैं वहां पे कुछ ऐसे एरियाज होंगे जहां पे अगर आप दुकान खोलते हैं तो वो दुकान काफी प्रॉफिटेबल होता है उसके लोकेशन के कारण। वैसे ही तकरीबन हर जगह होता है कि कोई एक ऐसा रूट या एरिया होता है जो काफी प्रॉफिटेबल एरिया होता है। तो जो रूट Air India से लेके प्राइवेट एयरलाइंस को दिया गया था 2008 से लेके 2009 के बीच में, वो सब रूट्स काफी प्रॉफिटेबल थे। यहाँ पे अगर आप इसको पढ़ेंगे इस पूरे पैराग्राफ को तो आपको समझ में आएगा कि प्राइवेट एयरलाइंस को प्रॉफिट पहुंचाने के लिए भारत का जो Air India था उसको नुकसान में ढकेल दिया गया। और ये बाय the way statement है ED का Court में। और पिछले महीने के 19 मार्च को CBI Court में रिपोर्ट फाइल करते हैं इन सारे केस को क्लोज करने के लिए, जिसमें कि Court इनको कहता है कि आप दोबारा से एक बार रिकंसिडर करें कि आप क्या सच में इसको, इस केस को आप क्लोज करना चाहते हैं। और जो डेट दिया गया है Court के द्वारा वो अप्रैल 15 का है। अब सारा घटना क्या होता है तो पिछले साल जून के महीने में, जैसा कि हम सभी को मालूम है कि अभी इस वक्त दो तरीके का अलायंस, पॉलिटिकल अलायंस है अभी India में। एक तो है NDA और दूसरा है इंडिया ब्लॉक। इंडिया ब्लॉक में मेन या कह ले सबसे बड़ा जो पार्टी है वो कांग्रेस है और NDA में जो सबसे बड़ा पार्टी है वो बीजेपी है। तो कांग्रेस को ये लगता है कि जितने भी जो रीजनल पार्टीज है उन सभी को साथ लाया जाए ताकि वो जब साथ आएंगे तो वो मजबूत होंगे और उसके बाद उनके लिए बीजेपी को हराना आसान है। इसी बीच क्या होता है कि जून के महीने में पिछले साल Praful Patel शरद पवार के साथ पटना बिहार में ऑपोजिशन के रैली में पार्टिसिपेट करते हैं। लेकिन उसके बाद क्या होता है कि ठीक अगले ही महीने NCP पार्टी में एक फूट होता है, जिसमें क्या होता है कि शरद पवार और इनके भतीजे Ajit Pawar दो फ्रैक्शन में बंट जाते हैं। और ऐसा ही कुछ फूट हुआ है आपका शिवसेना में। Praful Patel और Ajit Pawar NDA अलायंस को ज्वाइन कर लेते हैं और क्योंकि जो फूट था वो शिवसेना में भी हुआ था तो इसलिए वहां से एक फ्रैक्शन जो निकल के आता है एकनाथ शिंदे का, वो भी ज्वाइन कर लेते हैं NDA अलायंस को। अब क्योंकि Praful Patel civil aviation minister थे तो इनके ऊपर जो मेन चार्जेस थे वो कुछ इस तरीके से थे कि इन्होंने Air India और Indian Airlines का कुछ एयरक्राफ्ट को लीज पे दे दिया था प्राइवेट कंपनीज को, यानी कि प्राइवेट एयरलाइंस को। और उसके बाद क्योंकि 111 एयरक्राफ्ट खरीदे गए थे एयरबस और बोइंग से, तो कहीं ना कहीं ट्रेनिंग सेंटर या इसी से संबंधित कुछ और भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करने थे। तो इन सभी चीज़ों के बारे में एलिगेशन ये लगा था कि पॉसिबली हर जगह पे Praful Patel ने प्राइवेट कंपनीज को बेनिफिट पहुंचाया है, लेकिन यहाँ पे ऐसा देखा जा रहा है कि कुछ प्राइवेट कंपनीज को बेनिफिट पहुंचाने के लिए Air India और Indian Airlines को नुकसान पहुंचाया जाता है जानबूझ के। इस बीच Praful Patel के एक बहुत ही खासम खास Deepak Talwar, जो कि एज एन middleman काम करते हैं, इनको 2019 के जनवरी के महीने में दुबई से भारत लाया जाता है और ED इनको अरेस्ट कर लेता है। अब क्योंकि इस टाइम पीरियड में बीजेपी की सेंटर में सरकार थी और Praful Patel के ऊपर बहुत सारे एलिगेशंस लगे हुए थे कि इन्होंने काफी करप्शन किया है, काफी घोटाला किया है, तो इसी के रिगार्डिंग CBI इनके ऊपर चार एफआईआरस को दर्ज करते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखिएगा, अभी जो Closure Report फाइल किया गया है CBI के द्वारा Court में, वो सिर्फ एक एफआईआर के ऊपर किया गया है, तीन अभी भी ओपन है। लेकिन अगर आप इस पूरे आर्टिकल को पढ़ेंगे तो इस तरीके से इसमें बताया गया है या समझाया गया है कि कोई भी काम प्रोसेस वाइज होता है। अगर पहला एफआईआर क्लोज हो जाएगा तो पॉसिबिलिटी काफी हाई हो जाता है कि बाकी के जो तीनों एफआईआर्स हैं वो भी क्लोज हो जाएंगे। अब जिस एफआईआर को CBI क्लोज करवाना चाहती है, CBI किसी टाइम पे अपने एफआईआर में ये मेंशन किए थे साफ-साफ कि Praful Patel civil aviation minister रहते हुए अपने पावर का मिसयूज करते हैं और Air India और Indian Airlines को नुकसान पहुंचा के कुछ प्राइवेट कंपनीज को वो बेनिफिट पहुंचाते हैं। और इसी एफआईआर में कुछ प्रॉफिटेबल रूट्स के बारे में बात किया गया है और इसके बारे में भी ये कहा जाता है कि जिस तरीके से प्रॉफिटेबल रूट्स को प्राइवेट एयरलाइंस को दिया गया था, देने के पहले कोई भी ढंग से स्टडी या उसके बारे में जो एनालिसिस होता है वो नहीं किया गया था। तो इन अ वे अगर आप इसको ये समझते हैं कि जानबूझ के प्रॉफिटेबल रूट्स को दिया गया था प्राइवेट कंपनीज को, तो आप गलत नहीं रहेंगे। और ये बाकायदा CBI के स्टेटमेंट है Court में या अपने एफआईआर में। और the Indian express भी यही एक्सप्लेन करता है कि जिस एफआईआर को क्लोज करवाने की बात की जा रही है, अगर वो क्लोज हो जाएगा तो बाकी जो तीन एफआईआर्स हैं पॉसिबली इन तीनों को ग्रीन सिग्नल मिल जाएगा क्लोज होने के लिए। कुछ पंद्रह से भी अधिक एयरक्राफ्ट को खरीदा जाता है और उसको लीज पे दे दिया जाता है और उन सब एयरक्राफ्ट्स के लिए ना पायलट थे ना उनके सपोर्टिंग स्टाफ थे। अगर आप इस पूरे आर्टिकल को पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि 2006 में एक घटना घटता है जहां पे Air India ने अपने चार बोइंग ट्रिपल सेवन एयरक्राफ्ट को पांच साल के लीज पे दे देते हैं और खुद Air India के पास उनका जो एयरक्राफ्ट था वो एक साल के बाद आने वाला था। याद दिला दूं कि जब Praful Patel civil aviation minister थे 2004 से लेके 11 के बीच में, तब 111 एयरक्राफ्ट को खरीदे गए थे बोइंग और एयरबस से। जब एक साल के बाद Air India के पास अपने फ्लाइट्स आते हैं या अपने एयरक्राफ्ट्स आते हैं तो वो लगभग दो साल तक उनका कोई इस्तेमाल नहीं होता है। कहने का मतलब है कि बस वो रखा रखा ही रह जाता है, जिसके कारण कि कुछ 840 करोड़ का नुकसान बैठता है। अब ये एग्जैक्टली नहीं पता कि ये 840 करोड़ का जो नुकसान था वो एनुअल था या पर मंथ के हिसाब से था। और ये बाकायदा एफआईआर में मेंशन्ड है। अगर आप सिंपली इस आर्टिकल को भी अगर आप खुद से पढ़ लेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि किस तरीके से जो पावर है उसका मिसयूज किया गया है और किस तरीके से CBI और ED इस केस को क्लोज कर रहे हैं। या तो इनमें कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, या तो ये साफ बता रहा है कि ये गवर्नमेंट के प्रेशर में काम कर रहे हैं। अभी तीन चार रोज पहले ही the Indian express में एक आर्टिकल आया था जहां पे ये बताया गया था कि 95% जो ED के छापे मारे गए हैं वो ऑपोजिशंस पे मारे गए हैं। ये सब आर्टिकल पढ़ना हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी होता है क्योंकि पॉलिटिशियंस हमें लड़वा देते हैं और हम लड़ जाते हैं और हम आपस में रिश्ते खराब कर लेते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती होगी तो माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.